तो आज यार हम बात करेंगे वेव जही तुटीन टॉटेवन में एकस्पेक्टेड रैंक व्कस मार्स क्या होगे मुलत कितने ही मार्स पे कितनी रैंक से बंढ सकती है एकस्पेक्टेड क्या होगा 2022 में आज यह हम इस टॉपिक पे शरजा करने वात हैं इसके पहले यार हम दो दिन बातें आपसे खायना चाहते हैं पहले चीजिए यार इस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं कहीं हैं तो कर लिए सी क्योंकि यहां पर वेवजय से रिलेकर सारे content आपको प्रवाइड किये जाएंगे कई confusion होती है उन्हें student के लिए जो other states से होते हैं लब बेश्ट बंगाल से नहीं होते आउटसाइड बेश्ट बंगाल जो student होते हैं कुछ college है जो उन्हें government college है जो उन्हें mission देते हैं कुछ government college है जो उन्हें mission नहीं देते हैं इसमें लोगशान रहती है तो इसके लिए ही मैं आप सबको एक अच्छी video बनाओंगा कितने कैसे प्लानिंग की जाए आपको पढ़ाए कि कैसे आपको पढ़ना चाहिए कि आप एक अच्छा score ले आए क्योंकि हमारी बेश्ट 2020 में जो रेंग थी 3000 रेंग थी तो आपको अपने experience के थुरू इस सीजर को समझा रहा होगा तो सबसे पहले आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि किस marks पे कितनी रेंग एक्सपेक्टिड हो सकती है 2022 में लेकिन दो तीन बाते हैं यहां पर भी डखना है कि देखो यार पिशली बाद जैसे 2021 में काफिक कम इस्टुडेंट विबजरी के exam में अपियर हुए थी तो इस वजह से थोड़ी से कम marks पे भी अच्छी rank बन गई थी जबकि 2020 की बात करोगी तो आई थिंग की 2021 के compare में 2020 में ज्यादा marks लाने परते थे एक अच्छी rank के लिए तो इस चीज था लेकिन मैंने सारे स्टुडेंट का फिडवेक लिया है जो 2020 में अपियर हुए है इस में अपियर हुए है इवें 2019 में जो स्टुडेंट अपियर हुए है फिर मैंने इस राइंक बसे मार्स का एक content तैयार किया है तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं अपनी तो सबसे पहले अगर आपको 100 राइंक रखनी है अंडर 100 राइंक रखनी है तो आपको 110 मार्स की require होगी 110 मार्स से उपर आपको रखना पड़ेगा 110-120 के बीच में अगर इस पोर लिया आते हो तो आपकी जो राइंक बनेगी अंडर 500 बनेगी वहीं आप अगर 100 से 110 तक का स्कूर करते हैं तो आपकी जो राइंक बनेगी अंडर 1000 बनेगी अंडर 1000 राइंक के स्कूर करते हैं तो जो आपकी राइंक बनेगी वह 1.5 के 1500 के आसपास आपकी राइंक बनेगी अगर आपका स्कूर 80-90 के बीच में होगा तो जो आपकी राइंक होगी वह 2000 के आसपास होगी और अगर आपका स्कूर 75-80 के बीच में होगा 75-80 के बीच में होगा तो जो आपक मार्क्स 70 या 75 होंगे तो आपकी जो रैंक बनेगी अंडर 5000 बनेगी तो अगर आप 70 मार्क्स लाते हो तो अंडर 5000 रैंक ले आते हो तो आपके पास काफी जादा आप्शन रहेंगी अच्छे एकालेजे में अड्मिशन मिलने के और अगर आपका मार्क 60 से 70 के बीच में आता है इस केस में आपकी जो रैंक रहेगी वो 10,000 के आसपास होगी और अगर आपका मार्क्स 50 तो 60 के बीच में आता है इस केस में आपकी जो रैंक रहेगी वो 20,000 के अंदर बनेगी अगर पचास से साथ के मार्क के बीच आप स्कूर करते हैं तो जो आपकी रेंग मनेगी ओ किसके बीच में बनेगी 10,000 से 20,000 के बीच में आपकी रेंग बनेगी वही अगर आप स्कूर इस एक्जाम में 40 फ्लेश करते हैं 40 से 50 के बीच में स्कूर करते हो इस केस में जो आपकी रेंग बनने वाली है ओ 35,000 स 20,000 के बीच में मिलने वाली है अब अगर आपकी रैंक 35,000 से भी नीचे जा रहे हैं तो यहां स्वारी कि यहां पर कोई आपको अच्छे प्राइबेट कॉलेज या पिर अच्छे कोई इंस्टिट्यूट गौर्रमेंट इंस्टिट्यूट सायद ही आपको मिल फाएं तो यहा 5,000 के अंदर अगर आप रहेगी तो बहुत अच्छे इस्टिट्यूट में मिलेगा लाइक दे मकाव कल्यानी इनुवर्सिटी या फिर जादा उफन इनुवर्सिटी में आपको कोई कोर ब्रांच कोर ब्रांच लाश्ट इस्पॉर्ट टाउन में तुम्हें मिलने के चांस मिलेंके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए चलते हैं सीया थैंक यू टेक केर बब बाई